दोस्तों इस दुनिया में आपने बहुत सी खूपसूरत चीजे देखी होगी जैसे कि एक खूपसूरत गाउं, तहर, उचे, परबत, जरने, जानवर, पक्सी, इस्तिया दी दुनिया में कुछ चीजे हम ऐसे भी देखते हैं, जिसे देखकर हमारी पलके नहीं जपकती है जी हाँ हम बात कर रहे हैं अखल्टे के होर्स गोड़े की ये गोड़ा दुनिया का सबसे सुन्दर और खूपसूरत गोड़ा है जब कोई इसे देखता है तो इस पर से अपनी नजरे नहीं हटा पाता दोस्तों इस दुनिया में जितना खूपसूरत इंसान होते हैं उतने ही खूपसूरत पसूपक्सी और जानवर भी होते हैं इस गोड़े को देखकर आपको लेगेगा कि यहां स्वर्ग से उतर कर आया है जिसकी खूपसूरती सी परवाही तोकर लोग इसे स्वर्ग का गोड़ा कहते हैं चाइनिज लोग इसे होर्स ट्रॉम हैबन के रूप में देखते हैं इसलिए देखते हैं क्योंकि इसकी सुन्दरता इतनी अधिक सुन्दर है कि इसको देखने वाला सक्स मानो इसकी दुनिया में ही खो गया है खास तोर पर अरवी और मारवारी गोड़ों की नसल को ही अभी तक सबसे सुन्दर माना जाता रहा है आपने राजिस्तान के मारवारी गोड़े देखे होंगे जो देखने में बहुत सुन्दर और महंगे भी होते हैं लेकिन दुनिया के सबसे खुबसुरत गोड़े की बात कुछ औरी है इसकी इसकीन इतनी सौप चमकदर और सुनारी होती है कि जो दिगने में किसी सोने के गोड़े जैसा लगता है इसकी इसकीन की चमक मैटल दातु की तरह दिखती है और इसकी इसकीन की चमक आनवन सिकी के काराण इसकी इसकीन चमक के साल लाइट में रिफ्लेक्ट करती है और जब संड्रे सूरे की रोशनी इसकिन पर पड़ती है तो ये और भी खूबसूरत गोल्डन कलर का लगने लगता है इसकी चमक किसी राजसाई गोड़े से कम नहीं है बलकि उससे भी अधिक है तो भी इसे देखता है देखकर एई कहता है खुदा ने इसको बड़ी पूर्शस से बनाया है तुर्की का ये गोड़ा किसी करिस्मे से कम नहीं जिसको मिला है किताब दुनिया का सबसे खूपसूरत गोड़ा होने का इस गोड़े का नाम अखल टेके हैं और ये दुल्लब नसल का गोड़ा तुर्कीस्तान में पाये जाते हैं जो कि वहां का रास्तिय पसू भी है और वहां के लोग इसे सुपरिस्टार के नाम से बुलाते हैं जितना दिखने में सुनदर है उतने ही फूर्तिले और powerful भी है ये किसी भी परकार के मोसं में रह सकते हैं ये गोड़ा किसी सुपर मोडल से कम नहीं है बल कि सुपरिस्टार के नाम से भी जाना जाता है इसलिए तुर्की मेनिस्तान में इसे सुपरस्टार के नाम से जाना जाता है इससे पहले भी हमने गोड़े के बारे में एक वीडियो पहले बनाया हुआ है कि गोड़ा दिन बर इतनी मेहनत करता है और इतनी मेहनत करने के बाद भी पूरे दिन में सिरिफ 25 से 30 मिनट ही होता है इसका लिंक आपको उपर आई बटन में मिल जाएगा दोस्तों कैसा लगा आपको ये दुनिया का सुंदर खूबसूरत गोड़ा जितना खूबसूरत ये गोड़ा है उतना ही खूबसूरत तरीके से हमने ये वीडियो बनाया है आपके लिए दोस्तों इस वीडियो को कर दीजे लाइक और साथ में कर दीजे चैनल को भी सब्सक्राइब जय हिन